हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे typhoid ke lakshan, karan aur upchar के बारे में। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारी सारे वीडियो आप तक पहुंचती रहेगी। दोस्तों, टाइफाइड होने के कारण साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु है, होता है। तो दोस्तों, इससे पहले एक बात और बता दूं कि टाइफाइड के बहुत सारे नाम हैं, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है, जैसे कि आंतरिक ज्वर, एंटेरिक फीवर, म्यादी बुखार, मोतीझरा बुखार आदि। ऐसे जो नाम होते हैं जो टाइफाइड को पुकारा जाता है। अब इसके लक्षण की बात करें तो शुरुआती शुरुआती में जो लक्षण उत्पन्न होती है ना, फर्स्ट वीक में जो लक्षण होती है और रोगी को बुखार धीरे धीरे चढ़ता है, इसमें आ, इसके बाद स्थिरता आ जाती है। बुखार जो होती है वो 99 डिग्री से 100 डिग्री फ़ारेनहाइट पर रुक जाती है। कुछ रोगियों में ये बुखार जो होती है सर्दी लग के कपकपी आके फिर बुखार चढ़ती है। तो अब हम इसके कुछ लक्षण के बारे में देखते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, फर्स्ट वीक सिम्टम यानी शुरुआती के लक्षण जो होती है फर्स्ट वीक में, वो होती है कब्ज, पेट दर्द, पेट भरा हुआ महसूस होना, बुखार के साथ शरीर में दर्द होना, बेचैनी बार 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 होना, सूखी खांसी कंटिन्यूसली होना, नोशिया यानी कि वोमिटिंग जैसा मन होते रहना, बिना कुछ काम किए हुए थकान महसूस करना, नाक से ब्लीडिंग होना आदि ऐसे कुछ जो लक्षण हैं वो फर्स्ट वीक में देखने को मिल सकता है जिनको टाइफाइड बुखार लग चुकी है। तो दोस्तों, अब हम देखेंगे कि सेकेंड वीक यानी दूसरा सप्ताह में, दोस्तों टाइफाइड के जैसे ही दूसरा सप्ताह शुरू होता है कि छोटी छोटी मोती जैसा लाल रंग के दाने रोगी के पेट के ऊपरी हिस्सा और छाती पर निकलते हैं। आ, ये जो दाना जो होता है वो गोरे रोग पर क्लियरली देखा जा सकता है। हम इंडिया वाले को थोड़ा कम उतना देखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। जिसका रंग गोरा होता है उन पर साफ दिखाई देता है। इसमें रोगी के लक्षण कुछ इस प्रकार से शुरू होता है, जैसे कि सेकेंड वीक स्टार्ट होते हैं और थोड़ा जो टाइफाइड के सिम्टम्स होंगी वो बढ़ जाएगी, जैसे कि बेचैनी बार बार होती रहना, फर्स्ट वीक से थोड़ा ज़्यादा सेकेंड वीक में बेचैनी होना, सुस्ती आ जाना, पेट फूलना, जीभ सूखी रहना, खांसी का होना। बच्चों में सेकेंड वीक में कुछ ऐसे लक्षण हो जाते हैं, कंडीशन आ जाते हैं, जैसे कि ब्रोंकोनिमोनिया और ब्रोंकाइटिस हो। तो आगे के फिर बात करें सेकेंड वीक में जो लक्षण होती है वो लीवर और गॉल ब्लैडर जो होता है वो बढ़ जाता है और पल्स रेट जो होती है वो धीरे धीरे कम होने लगती है। दोस्तों, अब हम बात करें तीसरे सप्ताह की, तो वो तीसरा सप्ताह में टाइफाइड के लक्षण में विषाक्तता बढ़ जाती है, यानी जहरीले रूप में कन्वर्ट हो जाती है। रोगी को बार बार कंटिन्यूसली उल्टी होती है, स्टूल के साथ ब्लड आने लगता है, पेट में कंटिन्यू दर्द बना रहता है, रोगी धीरे धीरे जो होता है बेहोशी की अवस्था में चला जाता है। अगर इस टाइफाइड के सही लक्षण को पहचान कर अगर ट्रीटमेंट नहीं स्टार्ट किया जाए तो टाइफाइड के तीसरे लक्षण आते आते लोगों की मृत्यु तक हो सकती है। तो दोस्तों, हमने इस वीडियो में टाइफाइड के first week, second week, third week तीनों वीक के में सिम्टम्स के बारे में जाने हैं। तो हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे कि टाइफाइड के उपचार और कौन-कौन सी जांच की जाती है। तो दोस्तों, हमारे वीडियो को कंटिन्यू डेली बाय डेली देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो को नोटिफिकेशन जो आप लोगों तक पहुंचती रहेगी। Thank you.